हेलो एवरीवन, आज की ये रेसिपी आपको बेहद ही पसंद आएगी क्योंकि आप इसे नॉर्मली घर पर बना सकते हो और आप इसे बनाकर सफ़र में भी लेकर जा सकते हो। तो परफेक्ट रेसिपी है और मैंने आपके साथ कल ही रवा पूरी की भी रेसिपी शेयर कर दी थी, तो वो भी आप एक बार देख सकते हो। तो यहाँ पर हमने ये पूरी के लिए क्या लिया है देख लेते हैं हमारी ये रेसिपी। तो इसके लिए हमने दो कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है, जो हमारे रोटी का आटा होता है वही हमने लिया है यहाँ पर। साथ में हम दो बड़े चम्मच सूजी, जिसे हम रवा कहते हैं, वो ले लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच के जितना लाल मिर्च को बारीक कट करके लिया है, आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी ले सकते हो। दो चम्मच तेल का म्योन लेकर इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। रवे की वजह से इसमें बहुत अच्छा क्रिस्पीपन मिल जाएगा। और यहाँ पर हमने ले लिया है Palak Puri. पालक को हमने कच्चा ही पीस के इससे हम आटा लगाएंगे। पानी के बदले में हम पालक वाले मिश्रण से आटा लगाएंगे तो हमारा आटा एकदम ही हरे कलर का हो जाएगा और ज़्यादा सख्त भी नहीं और ज़्यादा नरम भी नहीं, ऐसा आटा हमने लगा दिया है। और ये आटे को हम 15 मिनट के लिए रेस्ट करने रख देंगे। मैंने आपके साथ बिना प्याज लहसुन बिना तेल वाली बहुत ही इंटरेस्टिंग गुजराती थाली की भी रेसिपी शेयर की थी, तो आप वो भी वीडियो देख सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है ये भी। और यहाँ पर ये आटे ने 15 मिनट तक रेस्ट ले लिया है और अब हम इसके छोटे-छोटे ऐसे गोले बना लेंगे। और आप इसके साथ थोड़ी सी बारीक कटी हुई मेथी भी ले सकते हो। यहाँ पर हमें आटा या फिर तेल लगाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने आटा बहुत ही अच्छे से बनाया है। तो हम इसकी मीडियम ऐसी पूरियाँ बना लेंगे, ज़्यादा मोटी भी नहीं है और ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो इस तरह से 2-3 पूरियाँ हम पहले बेल लेंगे और एक साइड हमने तेल भी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो है ना एकदम सफ़र में लेकर जाने के लिए परफेक्ट रेसिपी। और तेल हमारा एकदम खौलता हुआ गर्म है, तो आप देख सकते हो कि हम करछी की मदद से पूड़ियों के ऊपर तेल डालते जा रहे और हमारी पूरियाँ जो है बहुत ही अच्छे से फूल जा रही है। और साथ में जो हमने लाल मिर्च ली है ना, उसकी वजह से इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप इसे क्रिस्पी बनाना चाहते हो तो पूरियों को थोड़ा सा नाइफ या फोक की मदद से छेद कर दोगे तो ये थोड़ी सी क्रिस्पी और करारी पूरियाँ भी बन जाएगी। तो सफ़र में उसे ज़्यादा दिन भी आप स्टोर करके ले जा सकते हो।
तो तैयार है हमारी ये गर्मा गर्म पालक पूरिया। आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और देखिए करीब एक घंटा हो चुका है, हमारी पूरियाँ ऐसे की ऐसी है, बिल्कुल भी पिचकी नहीं है, क्योंकि हमने जो इसमें रवा लिया है इसकी वजह से बहुत ही अच्छे, जैसे गोलगप्पे की पूरियाँ होती है ना, ऐसी ये पूरियाँ है, पर खाने में एकदम सॉफ्ट है। तो जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ।